नमस्कार मैं आप सभी का इस वीडियो टुटोरियल में स्वागत करता हूँ पिछली वीडियो में मैंने आपको फायर्स वेब से इंटोडूस कराया था और आज हम उसके वाचलिस्ट पैनल के बारे में बात करेंगे वाचलिस्ट क्रियेट करने के लिए आप एड सिंबल बॉक्स में टिकर का या तो नाम या फिर उसका कोट टाइप कर सकते हैं एक्जामबल के तौर पर HDFC आप या तो HDFC बैंक या फिर सिर्फ HDFC टाइप कर सकते हैं और आप स्क्रिन पर उसका Spot, Futures और Options का डेटा देख सकते हैं तो इसमें से आप कोई भी एक सिलेक करके उसको वाचलिस्ट में एड कर सकते हैं जैसे ही कोई स्क्रिप्ट एड हो जाती है तो वाचलिस्ट पे उसका Symbol Name, Last Credit Price, Value and Percentage Change दिखाया जाता है इस वाचलिस्ट को काफी एडवांस तरीके से डिजाइन किया गया है इसमें आप अपनी सर्च को अलग-अलग टैप्स के सहारे फिल्टर कर सकते हो Spot Prices सर्च करने के लिए Stock टैप पे क्लिक करिए Futures टैप के अंदर आप 3 महिनों के Contracts देख सकते हैं और आपके Convenience के लिए Option Contracts को पिछली दिन के Closing Price के हिसाब से डिस्प्ले किया गया है इसके अलावा हमने आपको कोई भी Option Contracts सर्च करने का बहुत ही आसान तरीका दिया है कोई भी Contracts सर्च करने के लिए Type करे Script Name, Space उसका Month Series, Space Strike Price, Space Option Type यान की Call या Put और वो Contract आपकी स्क्रीन पर दिखाए देगा इसके अलावा आप इस Watch List में Exchange Traded Fund भी सर्च कर सकते हैं अज्यूम करते हैं आपको एक Specific ETF सर्च करना है एक्जाम्बल के तौर पर Nifty तो Search Box में Type करे Nifty और Screen पर आप सारी List देख सकते हैं इसके अलावा ये Watch List आपको कई सारे Indices सर्च करने का Option देती है जैसे की Nifty 50, Bank Nifty, etc. आप इस Watch List में कोई भी स्क्रीप को कही भी Drag करके रख सकते हैं जैसी की अभी मैं इन Indices को Top पे रख रहा हूँ इस Watch List के बारे में एक यूनिक चीज ये है कि ये कोई भी काम के बाद Auto Save हो जाती है इसका मतलब आप Next Time जब भी Login करोगे तब आपको Watch List में सारे स्क्रीप सेम ओडर में दिखेंगे जैसे आप Set करके गए थे इसके अलावा अगर आप कोई भी स्क्रीप को Watch List से डिलिट करना चाहते हो तो सिर्फ इस X बटन पर क्लिक करिए आप इस Watch List को बड़ी आसानी से Resize भी कर सकते हैं और आखिर में आप Watch List वाली कोई भी स्क्रीप का चार्ट बस एक Mouse Click से आसानी से लोड कर सकते हो